asslam o alaikum, welcome back to my channel. उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी KFC style chicken wings recipe, जो कि बहुत ही मज़े की और कम बजट पर घर पर बनाई जा सकती है। आपने इसको एंड तक देखना है। सबसे पहले हमने ले ली हैं चिकन विंग्स, जो कि आप अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर डाल रही हूँ काली मिर्च, जो कि वन tblsp है, और नमक हाफ़ टी स्पून डाल रही हूँ, सिरका वन tblsp. ये चीज़ें आपने ऐड करनी है। लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ, जो कि अगर आप स्पाइसी करना चाहें तो ऐड कर सकते हैं। हाफ़ टी स्पून अदरक का पेस्ट वन tsp, लहसुन का पेस्ट अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। और मिक्स करने के बाद आप इसको मैरिनेट कर दें, जो कि थर्टी मिनट्स के लिए मैरिनेट करेंगे। इससे ये होगा कि टेस्ट भी बहुत मज़े का होगा। तो मसाले लगा के आराम से आप इसको रख लें, फिर जब बनाना हो आप उस टाइम फ्राई कर सकते हैं। अब हमने सबसे पहले लिया है जो कि मैदा है एक कप, इसके अंदर हाफ़ टी स्पून नमक ऐड करेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। इसके हम बनाएंगे क्रंच। तो इस तरीके से सबसे पहले आपने मैदे के अंदर कोट करना है एक बार, और उसके बाद आपने ठंडे पानी के अंदर इसको रखना है और अगेन आपने फिर से मैदे के अंदर कोट करना है। दो दफ़ा हमने मैदे के अंदर इसकी coating करनी है। तो इस तरीके से करने के बाद आप इसको रख सकते हैं। और इस तरीके से जब आप कर लेंगे सारे विंग्स, तो आप इस तरीके से फ्रीज़ भी कर सकते हैं, जो कि तकरीबन एक मंथ के लिए रख सकते हैं। ऑयल गर्म हो चुका है, तो इसके अंदर हम डाल लेते हैं एक एक करके विंग्स। तो आपने नॉर्मल हीट पे रख के इनको फ्राई कर लेना है और ये बहुत ही मज़े के बनते हैं और आप कम बजट पर घर पर बना सकते हैं। जैसे कि बहुत ही पसंद की जाने वाली ये रेसिपी है और बहुत ही इजी सी है। कम से इंग्रेडिएंट्स डलते हैं जो कि हर घर में अवेलेबल होते हैं। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इस तरीके से कलर आ चुका है, हम निकाल लेते हैं और माशाल्लाह से बहुत ही क्रंची है। जो रह गए हैं उनको भी हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो सारे हो चुके हैं। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही दिए बेल आइकन को कर दीजिएगा प्रेस। तो इंशाल्लाह मिलूँगी आपको एक नई वीडियो के साथ। दुआओं में याद रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। Take care.